Hello foodies, welcome to my cooking blog. आज की जो रेसिपी है वो काफ़ी करारी, कुरकुरी और बहुत ही जल्द बनकर तैयार होने वाली मेथी की मटरी की रेसिपी है, जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले एक बोल में हम लेंगे 1.5 कप आटा। तो ये मेथी की मठरी मैं आटे से बनाने वाली हूँ, मैदे से नहीं। और लेंगे 1/4 कप सूजी। इसके अलावे हमें इसमें मिलाना है 1 चम्मच तिल, 2 से 3 चम्मच मेथी, आप हरी मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आधा चम्मच अजवाइन। हथेलियों के बीच में रख के इसे इसी तरीके से मसल कर डालें। और इसके बाद इसमें मिलाएंगे आधा चम्मच नमक। और यदि आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप आधा चम्मच मिला सकते हैं, नहीं तो आप कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर भी ले सकते हैं। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 2 से 2.5 चम्मच जितना तेल। ये रिफाइंड ऑयल है, आप इसकी जगह पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और देखिए इसी तरीके से बाइंड होना चाहिए। और अब इसमें मैं मिला रही हूँ 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब नॉर्मल पानी की सहायता से हमें एक सख्त आटा लगाकर तैयार करना है। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, एक साथ पानी नहीं डालेंगे। तो अच्छे से मिक्स करें। और इतना आटा सानने में मुझे आधा कप से भी कम पानी लगा है। आटा आप देख सकते हैं सख्त है। और अब इसमें मिलाएंगे 1 चम्मच तेल। इसे अच्छे से तेल से कोट कर देंगे। और अब इसे 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 15 मिनट हो गए हैं, हम आटे को चेक कर लेते हैं। तो आटा बहुत ही अच्छे से फूल कर तैयार है। क्योंकि हमने इसमें सूजी भी मिलाया है तो सूजी को फूलने में थोड़ा टाइम लगता है, इसीलिए हमें आटे को रेस्ट करने के लिए रखना है। और अब इसके पेड़े बना लेते हैं और इसे हल्के हाथों से पतला पतला बेल कर तैयार कर लेते हैं। थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करेंगे ताकि ये चकले में चिपक ना जाए। बेलन में भी थोड़ा सा आप तेल लगा लें और इसके बाद इसे बेलना शुरू करें। आप इसे बेलने के लिए सूखे आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सूखा आटा यूज़ करने से जब आप उसे तेल में डालेंगे तो आपका तेल बहुत ज़्यादा आटे के डस्ट से ख़राब हो जाएगा। इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसे तेल लगाकर ही बेलें, ये चकले में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो पतला पतला बेल लिया है मैंने। अब इसे हम फोक की सहायता से प्रिक कर लेंगे।
इसे प्रिक करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये तेल में जाकर पूरी की तरह फूल जाएगा। तो बहुत ही अच्छे से प्रिक कर लिया है मैंने इसे और आप देख सकते हैं कि मैंने कितना पतला बेला है इसे। तो मैं यहाँ पर एक कुकी कटर के इस्तेमाल से इसे कट करूँगी। यदि आपके पास कुकी कटर नहीं है तो आप प्लेन कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसे प्रेस करना है और आप अपने मनचाहे शेप से मठरी बना सकते हैं। मैं आपको सिंपल कटोरी से भी मठरी को कट करके दिखा सकती हूँ। इससे पहले भी मैं अपने चैनल पर मठरी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। मठरी को कटिंग करने के बाद जो एक्स्ट्रा डो बच गया है उसे हम निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी सुंदर शेप की मठरी मैंने तैयार की है। गोल वाली भी मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ। तो चलिए अब इसे डीप फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है और धीमी आंच में कम गरम तेल में ही हमें मटरियों को सेकना है, नहीं तो ये अंदर से कच्ची रह जाएगी। दोनों ओर से करारा होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है, जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए, जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं हमारी मठरी तलकर तैयार है। तो इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी करारी कुरकुरी मठरी बनकर तैयार है। आप इसे जब तक चाहे स्टोर करके रख सकते हैं। और बाकी की सारी मठरियों को भी इसी तरीके से हमें तल लेना है। और जब ये ठंडा हो जाए तो आप इसे डब्बे में भर के रख सकते हैं और जब जी चाहे आप इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। तो ये थी आज की मठरी की रेसिपी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ कुछ नई बातों के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और मेरी वीडियोस देखते रहिए।